दिखिए कुछ दिनों पहले दिल्ली के भाजपा के प्रदेश अदेख शादेश गुपता जी ने एक पत्र केंद्री ये जलशक्ती मंतरी को लिखा था कि दिल्ली के अंदर पानी गंदा आता है लियाजा यहां की सेंपल्स की जाच करने चाहिए और मैंने कुछ अकबार पानी की बेहत कमी है गुजरात के अंदर गांधी नगर में 553 लोग गंदा पानी पी कर बिमार पड़ते हैं गुजरात के कच्छ के अंदर 50 से जादा विद्यारतियों को अस्पताल में दाखिल करना पड़ता है क्योंकि वह दूशित जहरीला पानी पी लेते हैं ऐसी हालत मद्यप्रदेश के जबलपूर से हैं ऐसे ही हालात उत्तर प्रदेश के अंदर हैं और इससे बत्तर हालात हिमाचल के अंदर है जहां पर वहां की हाई कोट ने उनके मुखे सचे को तलब करके फटकारा कि वहां पर प्रदूशन इतना बढ़ गया कुछ इलापों के अंदर जैसे कि हमीरपुर वहाँ पे इंडस्ट्री का वेस्ट इतना जादा प्रोदूशन फैला रहा है कि कुओं का पानी काला पड़ गया और जहरीला है तो हमने केंद्री मंत्री को कहा है कि आप जब जाच कराएं और सिर्फ दिल्ली की जाच करें तो बाकी लोगों के बाकी जाज सासित राज्यों की भी जाच कराएं जैसे कि हिमाचल प्रदेश गुजर्द उत्तरप्रदेश और मद्द्रप्रदेश क्योंकि यहां के बारे में जो दूश्रेत पानी की खबरे हैं कई बार और कई मही नों से अखवारों गंदτα छप रहे हैं अगर इस बार जांच होती है तो क्या दिली से कर दया है देखिए पहले चुनाव से पहले उस वक्त कि जो खादे मंतरी थे अब वो हमारे बीच में नहीं है रामविलास पासवन सहाब ने अपनी पार्टी के कारेकरताओं के घर से चोरी छूपे सेंपल उठवाए और चुना के अंदर उसको एक बड़ा मुद्दा बनाया हम चाहते हैं कि शेखावत जी इस तरीकी की राजनीति ना करें वहना लोग उन पर उची राजनीति करने का आरोप लगाएंगे हम चाहते हैं कि सेंप्लिंग हो तो न्यूट्रल हो और सब राज्यों में हो या ऐसा हो कि जब वो गुजरात के अंदर हिमाचल के अंदर मध्यपृदिश के अंदर सेंपल कर रहे हूं तो अपोजिशन पार्टी से पूछें कि कहां से सेंपल उठाए जाने चाहिए और दिली में भी वह ऐसा कर सकते हैं झाल